हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम बात करने वाले हैं SST chapter 2 ocean and continents. इसका अर्थ होता है समुद्र और महाद्वीप। The ocean is everything. It covers seven tenth of the terrestrial globe. Its breath is pure and healthy. Ocean सब कुछ है। It covers seven tenth. जो हमारा कॉन्टिनेंट है, देखिए जो ग्लोब पर आपको जितनी भी ज़मीन दिखती है उसका 10 में से जो 7 हिस्सा है वो जल से ही भरा हुआ है, ओशियन से ही। इट्स ब्रेथ इज़ प्योर, जो इसकी वातावरण है या वायु है वो क्या है, प्योर है और हेल्दी है। It is an immense desert where man is never lonely. ये एक कैसा, ये एक बहुत ही बड़ा डेजर्ट है जहाँ पर जो व्यक्ति है वो कभी भी क्या नहीं रह सकता, अकेला नहीं रह सकता या नहीं रहता। For he feels like stirring all around, और उसके चारों ओर हमेशा क्या होती है, हलचल होती रहती है। The ocean is the vast reservoir of nature. जो ओशियन है वो एक बहुत बड़ा प्रकृति का क्या है, भंडार है। The globe began with the ocean. जो ग्लोब है वो शुरू होता है किससे, ओशियन से। So to speak, and who know if it will end with it, will not end with it. तो शुरू तो ये ओशियन से हो जाता है, पर ज़रूरी नहीं कि यह ओशियन से ख़त्म भी होता हो। ठीक है, ये बोलते हैं जूल्स वर्न 1870 में। यहाँ पर आपको दिख रहा है एक पिक्चर, ठीक है, जो कि खींचा गया है कहाँ से, स्पेस से, जिसमें कि आप क्या देख सकते हैं, the view is centre on the Pacific Ocean. ठीक है, ये पैसिफिक ओशियन आपका दिखाई दे रहा है यहाँ सेंटर में, with Africa to the left, और लेफ्ट में क्या है आपके, अफ्रीका है। India and part of Asia at the top, और ऊपर कौन है, एशिया और इंडिया के part. Australia to the right, और राइट में क्या है, ऑस्ट्रेलिया, और बॉटम में क्या है, अंटार्कटिका। ठीक है, तो अब यहाँ पर है बिग क्वेश्चन, इस चैप्टर के क्वेश्चन क्या क्या हैं। पहला है what are ocean and continents, what are their names and their distribution. तो ओशियंस और कॉन्टिनेंट्स, ठीक है, कौन कौन से हैं, क्या क्या हैं, उनके नाम क्या हैं और वो कहाँ कहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट हैं। In what ways do ocean and continent impact life on earth. ठीक है, जो हमारी लाइफ है उस पर ओशियन और कॉन्टिनेंट का कैसा प्रभाव पड़ता है, ठीक है, और हमारी किस पर, हमारे जीवन पर भी। तो अब देखिए, Let us return to our globe and rotate it gently. हम अगर अपने ग्लोब को जेंटली रोटेट करें और look at the picture of the earth seen from the moon, what is the most widespread colour you see. तो आप देखेंगे अगर अपनी अर्थ को गोल घुमाकर तो आपको दिखेगा कि यहाँ पर एक कलर आपको सबसे ज़्यादा दिखेगा, जो कौन सा है? Blue. Blue obviously, but what does it represent? ये क्या दिखाता है? You must have guessed the answer, it is water. तो आपने एकदम सही सोचा, क्या है ब्लू कलर, क्या दिखाता है? वाटर को। This means that most of the earth surface is actually covered with water. तो जो अर्थ का ज़्यादातर हिस्सा है वो किससे कवर है? पानी से। ऑलमोस्ट थ्री फोर्थ, कितना? थ्री फोर्थ। थ्री फोर्थ मतलब होता है कितना? सेवेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। That is why when seen from outer space the earth appears mostly blue. इसीलिए जब स्पेस से देखा जाता है अर्थ को तो वो क्या दिखाई देती है? नीले रंग की। Indeed early astronauts lovingly called the earth the blue planet. और इसीलिए जो एस्ट्रोनॉट होते हैं, ठीक है, अंतरिक्ष यात्री, इसको क्या कहते हैं? Blue planet. The largest water bodies we see on the globe are called ocean. Globe पर हमें जो सबसे बड़ी वाटर बॉडीज दिखती हैं उनको हम क्या कहते हैं? ओशियन, ठीक है, समुद्र या महासागर। आगे देखिए, but in the picture of the earth you can see at least one other colour, brown. पर आपको एक और कलर दिखेगा, brown. This colour is that of land, जो किसका कलर है? जमीन का colour, which covers a little over one fourth of the globe. तो अगर ये आपका अर्थ है तो इसका वन अपॉन फोर जो हिस्सा है वो कौन? लैंड से घिरा हुआ है, और थ्री अपॉन फोर जो है वो किससे घिरा हुआ है? वाटर से, ठीक है। A large body of land is called a land mass. एक जो बहुत बड़ी जमीन होगी उसको हम क्या कहते हैं? Land mass. And a large continuous expanse of land is called a continent. और एक क्या है जो कॉन्टिन्यूस एक्सपेंस होगा, मतलब कहने का मतलब है जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा है ऐसे बहुत सारी ज़मीन कंटिन्यू एक्सपेंड हो रही है, तो ये जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए अफ्रीका है, तो इनको क्या कहा जाता है? कॉन्टिनेंट। तो आपको पता है डिफरेंट डिफरेंट कॉन्टिनेंट हैं हमारे यहाँ, ठीक है, पूरे विश्व में। Both oceans and continent play a vital role in shaping the climate of the earth. Ocean का और कॉन्टिनेंट का एक बहुत बड़ा रोल है किसमें? जो अर्थ का क्लाइमेट है उसके बनने में, उसके बदलने में। They affect all aspects of life including all plants and animal and therefore human life too. ये अफेक्ट करते हैं किसको? हमारे लाइफ को, सारे प्लांट्स को, सारे एनिमल्स को, ठीक है।
We see their impact throughout our history and culture and in our daily life. तो हम देख सकते हैं इसका इम्पैक्ट हमारी हिस्ट्री पर भी, हमारे जो कल्चर है, संस्कृति है उस पर, और हमारे जो दैनिक जीवन है उस पर भी। यहाँ पर आप देखेंगे the emblem of the Indian Navy contains the motto Sham no Varunah, pronounce Sham no Varunah. यहाँ पर लिखा है ना Sham no Varunah, be auspicious to us O Varuna. This is an invocation to Varuna, a Vedic deity associated with the ocean, the sky and water in general. तो यहाँ पर ये किसका एम्बलम है, जो हमारी इंडियन नेवी है उसका, ठीक है, जहाँ पर क्या लिखा हुआ है, be auspicious to us O Varuna. और वरुण कौन है, हमारे देवता माने जाते हैं किसके, ओशियन के, स्काई के और वाटर के, ठीक है। आगे चलते हैं। The distribution of water and land on the earth. Earth पर वाटर का और लैंड का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे है, देखिए आप ये देख रहे हैं, ये लैंड है और ये वाटर है। जितना भी आपको ब्लू पार्ट दिख रहा है, जितना भी आपको ब्राउन पार्ट दिख रहा है, वो सारा क्या है, ब्राउन कहिए या येलो कहिए, ये सारा क्या है, लैंड है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, as it happen ocean and continent are not distributed equally between the north and southern hemisphere. देखिए जैसे ये हमारा अर्थ है, तो ऊपर क्या है, नॉर्थ हेमिस्फेयर, जो हम पिछले चैप्टर में पढ़ चुके हैं, और ये है सदर्न हेमिस्फेयर। तो यहाँ पर जो लैंड का डिस्ट्रीब्यूशन है या ओशन का डिस्ट्रीब्यूशन है वो बराबर नहीं है, ठीक है। आप देखेंगे कि यहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर है और यहाँ पर है और यहाँ पर है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दिखेगा कि जो लैंड का डिस्ट्रीब्यूशन है दोनों हेमिस्फेयर में इक्वली नहीं है, ठीक है। Let us examine the two map. Here too, the blue area consists of ocean along with their smaller extension which have various names. तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे, जैसे यहाँ पर आपको दिख रहा है, यहाँ पर जो ब्लू वाला है वो सब क्या है, जल है, पानी है, ठीक है। और ये सब किस में है, ओशियन में। तो ओशियन के आप यहाँ पर छोटे-छोटे एक्सटेंशन देखेंगे। देखिए ओशियन है एक तो, साथ में आपको क्या है, सी, सी में होता है समुद्र। आप देखेंगे ओशियन तो ये महासागर के रूप में, बे और गल्फ, ठीक है, जो आपको क्या दिखेगी, खाड़ी। अब यहाँ पर देखिए, what are the circular lines in each map called. यहाँ पर पहले भी मैंने आपको बताया था पिछले चैप्टर में, यहाँ पर सर्कुलर लाइन आपको दिख रही होंगी, ये क्या है आप कमेंट बॉक्स में बताइए, ठीक है।
Which hemisphere hold more water? In north hemisphere और साउथ हेमिस्फेयर में किसमें ज़्यादा पानी है, ये भी आप बताएँगे, ठीक है। What do you think could be the approximate proportion of water to land in the north hemisphere and in the south hemisphere? Discuss in group, ठीक है। ये आपको आपस में डिस्कस करना है कि आपको किसमें कितना प्रतिशत जल लगता है। Are all the ocean connected with one another और are there separation between them? क्या सारे ओशन आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड हैं या वो सेपरेट हैं? तो यहाँ पर आप देखिए कोरल रीफ, और यहाँ पर आप स्टार फिश देख सकते हैं, यहाँ पर शार्क है, यहाँ पर स्पर्म व्हेल है, और यहाँ पर भी आपको कोरल रीफ दिख रही है और साथ में कुछ फिश। यहाँ पर एल्गी, एल्गी क्या होती है? जो समुद्री प्लांट्स होते हैं। यहाँ पर है पेंगुइन और यहाँ पर है सी टर्टल, ठीक है। अब देखिए, the ocean together hold most of the water available on the planet. तो प्लैनेट पे जो सर्वाधिक जल है, ठीक है, वह किसमें है? ओशियन में ही है, ठीक है। But this sea water is salty, पर ये कैसा होता है? टेस्ट में नमकीन होता है और अनफिट फॉर कंजम्पशन। तो यदि आप इसको कंज्यूम करते हैं तो ये आपके शरीर के लिए बहुत ही डेंजरस हो सकता है। By most land animals including humans, ठीक है। तो एनिमल्स के लिए, ह्यूमन के लिए, दोनों के लिए क्या है? पीने लायक नहीं है। On the other hand fresh water make up a very small proportion of the planet's water resource. जबकि जो शुद्ध पानी है, साफ पानी है, वो बहुत ही कम है प्लैनेट पर। It is found in glacier, जो आपको किसमें मिलता है? ग्लेशियर, जो आपको पहाड़ मिलते हैं बर्फ़ के, और रिवर्स, नदियों में, लेक्स, झील में, in the atmosphere and also underground, और जो ग्राउंड वाटर होता है वहाँ आपको साफ पानी मिलता है, लेकिन ये क्या है? बहुत ही कम है। If there is such abundance of water on the planet, अगर इतना ज़्यादा प्लैनेट पर पानी है, why is there so much talk of water scarcity? फिर भी जल की कमी क्यों बताई जाती है या वाटर क्राइसिस क्यों बताया जाता है? देखिए, इसलिए बताया जाता है क्योंकि सारा पानी तो बहुत ज़्यादा कहाँ है? ओशियन में, और ओशियन वाला पानी कैसा है? सॉल्टी है। तो जो सॉल्टी वाटर है उसे तो हम पी नहीं सकते, तो इसीलिए हमें जल को बचाने की आवश्यकता है और उसको बर्बाद नहीं करना है। What ways of saving water are you aware of? Which one have you seen practice at home, at school and in your village, town और सिटी? तो आप किस तरीके से वाटर को सेव कर सकते हैं ये आपको बताना है, ठीक है। जैसे आपने बहुत सारे मेथड देखे होंगे, आजकल रूफटॉप मेथड आया है, या अगर आप देखें कोई नल खुला ना छोड़ें, ठीक है, जैसे ब्रश करते समय, मुंह धोते समय पहले जग में पानी ले लें और उसी से ही मुंह साफ करें। तो ऐसे बहुत छोटे-छोटे और अच्छे तरीके भी होते हैं जिससे जल को बचाया जा सकता है। आप कौन से तरीके अपनाते हैं, आप उसे कमेंट बॉक्स में या अपनी नोटबुक में कहीं पर आप लिख सकते हैं। अगला क्या है यहाँ पर? ओशियन। ओशियन क्या है?
On the world map, अगर आप जो विश्व का मैप है वो देखेंगे तो we can observe five ocean. तो हमें उसमें कितने ओशन दिख जाएंगे? फाइव। सबसे बड़ा जो है वो आपको मिल जाएगा पैसिफिक ओशन, उसके बाद अटलांटिक ओशन, उसके बाद इंडियन ओशन, उसके बाद आर्कटिक ओशन और लास्ट में सदर्न या जिसको अंटार्कटिक ओशन भी कहा जाता है। Although we have listed five ocean, हमने टोटल कितने? पांच ओशन की लिस्ट बनाई है। It is clear from the map that they are not really separate. लेकिन अगर असल में देखा जाए तो सेपरेट है नहीं। The lines that divide them on the map are no more than convention. ये जो हमने लाइन खींची हुई है मैप पर वो सब क्या है? एक केवल परंपरा है, ठीक है। The natural world does not follow such boundaries. जो देखिए अर्थ है तो अर्थ पे कोई असल में कोई बाउंड्री थोड़ी है, पानी है तो है, हर जगह पानी है, ठीक है, और लैंड है तो है। बाउंड्रियां बनाने वाले कौन है? हम है ना, चाहे उसकी स्टडी के लिए हो, चाहे लोगों के रहने और देशों के वजह से हो। Sea water for example constantly flow across different ocean. अब सी वाटर जो है वो तो हर जगह बहाया जा रहा है, तो उसकी कोई बाउंड्री कैसे हो सकती है, ठीक है। Sustaining a rich diversity of marine life. और यहाँ पर क्या मिलेगी आपको? बहुत ज़्यादा क्या मिल जाएगी? डाइवर्सिटी। डाइवर्सिटी का मतलब क्या होता है? विविधता। विविधता मतलब समझते हैं आप? विविधता का मतलब होता है अलग अलग, अलग अलग, जैसे कि आपको कई टाइप के प्लांट्स मिल जाएंगे, कई टाइप के वहाँ पर एनिमल मिल जाएंगे, कई टाइप के, ठीक है, हज़ारों लाखों प्रजातियाँ मिलेंगी of marine life. Marine life मतलब जल से जुड़ी हुई, ठीक है। Many plant and animal species can be found across multiple ocean. आपको बहुत सारे प्लांट, बहुत सारे एनिमल स्पीसीज वहाँ पर मिलेंगी। The marine flora, flora क्या होते हैं? Tiny plants called algae and all kind of seaweeds. तो जल में मिलने वाले जो भी प्लांट्स हैं और सीवीड्स हैं, ठीक है, वो क्या है? Marine flora. The marine fauna, fauna क्या होता है? Thousand of species of colourful fish, dolphin, whales, countless mysterious deep sea creatures. तो याद रखिएगा आप, जो फ्लोरा होता है वो होते हैं प्लांट्स, और जो फौना होता है वो होते हैं डिफरेंट डिफरेंट क्या? एनिमल्स, ठीक है। Each part of the ocean from the sunlit surface to the dark depth, ठीक है, जहां पर लाइट पड़ती है और जहां पर अंधेरा है, यहाँ दोनों जगह क्या है? डाइवर्स लाइफ फॉर्म, यहाँ पर अलग-अलग प्रकार का जीवन मौजूद है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर ये वर्ल्ड मैप है, जहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये पैसिफिक ओशन है, आपको इधर भी और इधर भी दिख रहा होगा। ऐसा क्यों? क्योंकि अर्थ क्या है? स्फेयर है, तो ये चीज़ पीछे से होते हुए भी तो आएगी, ठीक है। दूसरा क्या है? अटलांटिक ओशन है, यहाँ पर आपको दिख रहा है इंडियन ओशियन, यहाँ पर आपको दिख रहा है आर्कटिक, और यहाँ पर आपको दिख रहा है सदर्न, जिसे हम अंटार्कटिक भी कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपको दिख रहे हैं continent, North America, South America, Africa. यहाँ पर ये देखिए दो को मिलाकर यूरेशिया लिखा हुआ है, यूरोप और एशिया, और ये है ऑस्ट्रेलिया और ये है अंटार्कटिका, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। It is visible, visible on the map that the Pacific Ocean is the largest. Pacific Ocean क्या है? सबसे लार्जेस्ट, फॉलो बाय अटलांटिक, इसके बाद अटलांटिक ओशियन, उसके बाद इंडियन ओशियन थर्ड पर, फोर्थ पर है सदर्न ओशियन, ठीक है। और जो सबसे स्मॉलेस्ट है वो कौन है? आर्कटिक ओशियन है, ठीक है। अब देखते हैं हम यहाँ पर इंडिया को भी देख लेते हैं थोड़ा सा। तो अगर आप भारत का मैप आपने देखा होगा तो यहाँ पर आपको दिखेगा अरेबियन सी, यहाँ पर आपको दिखा, दिखेगा बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी, यहाँ पर अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है, यहाँ पर लक्षद्वीप आइलैंड है, और ये जो यहाँ नीचे सी है वो कौन सा है या ओशन है? इंडियन ओशन, ठीक है। अब देखते हैं ओशन एंड डिजास्टर्स, ठीक है, समुद्र और उससे जुड़े क्या डिजास्टर, आपदाएँ। Returning to the picture of the earth at the start of this chapter, you may have noticed white shape across the globe. तो आपने ग्लोब पर वहाँ पर कुछ वाइट शेप भी देखे होंगे सबसे पहले ड्राइंग में। Did you guess what they are? वो क्या थे? They are large masses of cloud. तो वो क्या थे? बड़े-बड़े बादल। Such clouds bring rain to the continents. और ऐसे बादल कॉन्टिनेंट पर क्या लाते हैं? भारी बारिश। For instance the monsoon rains we in India expect every summer originate in the ocean. तो जैसे आप देखते ही हैं ना, जून के बाद हमारे यहाँ कितनी बारिश होती है और अभी भी बारिश का सीज़न चल ही रहा है। Without such rains our agriculture and all life will suffer. अगर बारिश ना हो तो जो हमारी खेती है और जो हमारा जीवन है वो बहुत ही क्या होगा, सफ़र करेगा, ठीक है, हमें बहुत दिक्कत आएगी। But ocean often also give rise to storm. लेकिन ये जो ओशियन है इनकी वजह से क्या आते हैं, बहुत बड़े-बड़े तूफान भी आते हैं। Violent events with extreme rainfall. और कभी-कभार क्या होता है, भयंकर बारिश होती है और बहुत तेज वेरी स्ट्रॉन्ग विंड्स चलती हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं, cyclones, which can cause wide spread damage to coastal region of the world. जो दुनिया के कोस्टल इलाके जो हैं, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर कोई साइक्लोन बना है बे ऑफ बंगाल में, तो यहाँ से ये इस पूरे कोस्टल इलाके को प्रभावित कर सकता है, बहुत बड़ा डैमेज पहुँचा सकता है। और ये दुनिया में हर जगह होता है, कोस्टल इलाकों को बहुत ही नुकसान पहुँचता है।
अ सुनामी, ठीक है, यहाँ टी साइलेंट है। A tsunami is another natural disaster that originates in the ocean. तो ओशियन में सुनामी एक नेचुरल डिजास्टर है जो आता है। It is a huge and powerful wave generally caused by a strong earthquake और a volcanic eruption at the bottom of the ocean. तो देखिए, मान लीजिए ये ओशियन है, ठीक है, और इधर है ज़मीन, और यहाँ ओशियन में नीचे क्या है, अगर कोई जो वॉल्केनो है या तो वो इरप्ट हो, या तो वहाँ पर क्या आ जाए, अर्थक्वेक आ जाए, तो यहाँ से जो समुद्र की लहरें हैं वो ऊपर बढ़ेंगी और ये जो कोस्टल इलाका है यहाँ पर गिरेंगी, और इसकी वजह से जो कोस्टल एरिया में जो भी चीज़ें बनी होंगी सब कुछ यहाँ पर डैमेज होगा। Tsunamis can travel thousand of kilometre, ये हज़ारों किलोमीटर तक चल सकती हैं एंड सबमर्ज कोस्टल एरिया, और पूरे कोस्टल एरिया को डुबा सकती हैं, कॉजिंग वाइड स्प्रेड डैमेज, और बहुत ज़्यादा नुकसान भी पहुंचाती हैं। देखिए यहाँ don't miss out. On 26 December 2004, India and another 13 countries around the Indian Ocean were struck by a powerful tsunami. ठीक है, 26 दिसंबर 2004 को हमारे यहाँ पर क्या आई थी, सुनामी आई थी इंडियन ओशियन में, cause by an earthquake in Indonesia, और इंडोनेशिया में एक अर्थक्वेक आया था उसकी वजह से more than 2 lakh people lost their life, और लगभग 2 लाख से ज़्यादा लोगों ने अपना क्या है, जीवन खोया इसमें। In India the Andaman and Nicobar island and the coast of Tamil Nadu and Kerala were severely affected. और हमारे यहाँ पर जो केरला का कोस्ट है, तमिलनाडु का कोस्ट है और जो अंडमान निकोबार है, इन पर इसका बहुत ज़्यादा असर पड़ा। And suffered much damage and loss of life, और यहाँ पर बहुत सारा नुकसान हुआ, जान का भी और माल का भी। Such tsunamis are rare but very destructive. ऐसी सुनामियाँ रेयर होती हैं, ठीक है, कभी कभार आती हैं, पर बहुत ज़्यादा विनाशकारी होती हैं। Luckily they can often be detected before they hit a coast. Many countries collaborate in such early warning system. यहाँ पर कुछ अर्ली वार्निंग सिस्टम बताए गए हैं जिससे पता चलता है कि सुनामी आ सकती है, ठीक है। There is in particular an Indian Ocean tsunami warning system. यहाँ हमारे यहाँ एक पर्टिकुलर क्या है, Indian Ocean tsunami warning system भी है, to which many countries including India contribute, जिसमें इंडिया ने और अदर कंट्रियों ने क्या किया है, कंट्रीब्यूट किया है जिसे बनाने में। This help to take measure to protect lives and property. और इससे क्या फ़ायदा होगा कि कभी भी अगर सुनामी आने वाली होगी और अगर हमें थोड़ा पहले पता चल जाए तो हम कई लोगों की जान बचा सकते हैं, लोगों को वहाँ से शिफ्ट कर सकते हैं और कई सारी जो प्रॉपर्टी है उसको भी बचाया जा सकता है। Events that led to loss of life and property are handled under disaster management. यहाँ पर जो भी नुकसान होता है उसकी जो उसको हैंडल कौन करता है? डिजास्टर मैनेजमेंट, ठीक है। India has its own national disaster management authority. और इंडिया की अपनी कौन सी अथॉरिटी है इसके लिए? नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, जिसको हम शॉर्ट में बोल सकते हैं N D M A, to deal with all kind of disaster, जो सभी प्रकार के डिजास्टरों के साथ डील करती है, जिन्हें हम अगले चैप्टरों में पढ़ेंगे। अगला है कॉन्टिनेंट्स। देखिए कॉन्टिनेंट्स क्या होते हैं? Continent are visible on the map of ocean. How many can you count? The answer is not so simple as they can be counted in several ways. Depending on our choice we may list any number of continent between 4 and 7. तो हम 4 से 7 के बीच में कॉन्टिनेंट को पढ़ सकते हैं, ठीक है। जैसे कि अगर हम नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को आपस में मिक्स करके एक काउंट कर लें तो केवल 6 हो जाएँगे। अगर हम सबको सेपरेट काउंट करें तो टोटल 7 हो जाएँगे। अगर हम अमेरिका, जो नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका दोनों को एक साथ जोड़ें और यूरेशिया, इन दोनों को भी एक साथ जोड़ें तो अब हमारे पास केवल कितने हो जाएँगे? 5 हो जाएँगे, ठीक है। तो इस प्रकार क्या होता है, हम 4 से 7 के बीच में कॉन्टिनेंट को लिख सकते हैं। देखिए Europe and Asia are generally considered as 2 continent, वैसे तो इन्हें 2 कहा जाता है, but although the map makes it clear that they form a single land mass, लेकिन वो क्या बनाते हैं, एक सिंगल लैंड मास बनाते हैं, इसीलिए उसको क्या कहा जाता है, कभी कभार यूरेशिया भी कहा जाता है। For historical and cultural reason Europe evolution has been very different from Asia, ठीक है। हिस्टोरिकल और कल्चरल रीजन से हम देखें तो यहाँ जो इवोल्यूशन हुआ है यूरोप का वो एशिया से बहुत ही अलग है, which is why they can be seen as 2 continents. Geologist however often regard them as a single continent called Eurasia, पर जियोलॉजिस्ट इसे एक साथ जोड़कर यूरेशिया भी कहते हैं। Africa and Eurasia are generally regarded as 2 continent but sometime as one. और अफ्रीका यूरेशिया जनरली 2 कहा जाता है कॉन्टिनेंट, बट कभी-कभार इसे एक भी गिन लिया जाता है। तो अब देखिए लिखने के तरीके क्या हैं, हम 4 कॉन्टिनेंट लिख सकते हैं जिसमें अफ्रीका यूरेशिया एक साथ आ जाएगा, एक अमेरिका, एक अंटार्कटिका और एक ऑस्ट्रेलिया, तो ये 4 कॉन्टिनेंट हो गए। अगर 5 रखें तो अफ्रीका अलग, अमेरिका अलग, अंटार्कटिका, ऑस्ट्रेलिया और यूरेशिया। अगर 6 रखें तो Africa, Antarctica, Australia, Eurasia, North America और साउथ अमेरिका। और अगर 7 रखें तो सबको अगर हम अलग कर दें तो सातों आ जाएँगे, Africa, Antarctica, Asia, Australia, Europe, North America और South America. In practice the last list of 7 continent is the one most widely adopted and used. तो आपसे जब पूछा जाए कभी कि कॉन्टिनेंट्स कितने हैं तो ज़्यादातर यही कहा जाता है कि 7 कॉन्टिनेंट हैं और सबका अलग से नाम ले लिया जाता है।
Don't miss out. You may have seen the five Olympic rings, one of the symbol of the Olympic Games. आपने यहाँ पर ये देखिए, अभी ओलंपिक गेम्स हुए थे ना, तो यहाँ पर आपने ये छल्ले देखे होंगे बने हुए, ठीक है। अच्छा बताइए अभी ये ओलंपिक हुए कहाँ पर? They symbolize the gathering of sports people from all over the world. और ये छल्ले क्या करते हैं, शो करते हैं कि पूरी दुनिया के लोग इसमें क्या होते हैं, गैदर होते हैं, ठीक है, स्पोर्ट्स जो पीपल हैं वो। The rings were chosen to represent five inhabited continent. और ये अलग-अलग किसको दिखाते हैं, कॉन्टिनेंट को। एक दिखाता है अफ्रीका को, अमेरिका को, एशिया को, ऑस्ट्रेलिया को और यूरोप को, ठीक है। Now let us look at the diagram on page 36, which is based on the list of 7 continent. It does not show their actual shape but their relative size. तो यहाँ पर ये डिज़ाइन देख रहे हैं आप, तो ये एक्चुअल डिज़ाइन तो नहीं है, पर आप यहाँ से उसका साइज समझ सकते हैं कि कौन कितना बड़ा और कौन कितना छोटा है। तो यहाँ पर देखिए, अगर हम ब्लॉक्स में इन्हें तोड़ दें तो नॉर्थ अमेरिका कितने ब्लॉक्स में बन जा रहा है, 4, 4 8, 4 12, 4 16 और 1 17, 17 ब्लॉक्स में। और अगर हम यूरोप को देखें तो वो बन जा रहा है 10 ब्लॉक्स में। अगर हम एशिया को देखें तो यहाँ पर क्या है, ये 7 का है, तो ये भी टोटल ये जो 5 है ये सब 7 के बन जाएंगे, 35, 39, 42 और 44, ठीक है। तो 44 है ये। इसके अलावा आप इसे देखें साउथ अमेरिका तो ये है 18, और अगर आप अफ्रीका देखें तो ये हो जाएगा 30, और ऑस्ट्रेलिया देखें तो आपको दिखेगा केवल 8, और अगर अंटार्कटिका देखें तो 13, ठीक है। तो इस तरीके से आप आइडिया लगा सकते हैं सबसे बड़ा कौन है, सबसे छोटा कौन, ठीक है। Counting the numbers of squares, name the largest continent. तो आप बताइए सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट कौन सा है और सबसे छोटा। Which one is larger, North America और साउथ अमेरिका, इन दोनों में कौन बड़ा है और कौन छोटा। अफ्रीका और नॉर्थ अमेरिका में कौन बड़ा है और अंटार्कटिका और ऑस्ट्रेलिया में कौन बड़ा है। Recolour the diagram by having a single colour for Europe and Asia and rename result as Eurasia. तो दोनों को आप एक ही कलर से कर देंगे अगर, तो आप इसको यूरेशिया कह सकते हैं, यूरोप और एशिया को, ठीक है। और आप इसका जो साइज है उसको कंपेयर करें किससे, साउथ अमेरिका से। Write down the list of continent from the smallest to the largest. तो स्मॉल से लार्जेस्ट की तरफ कॉन्टिनेंट के नाम लिखिए, ठीक है। देखिए ऐसे ही नोट्स बनते हैं। अगर आप ये लिख लेंगे तो आपको एग्जाम में अगर ऐसा आता है कि अरेंज कीजिए तो आप इसे डायरेक्ट कर सकते हैं। तो ये जो लेट्स एक्सप्लोर वाले क्वेश्चन है ना, इनके आप नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। और ये जो ऊपर कॉन्सेप्ट समझाए इनसे आई थिंक आपको समझ भी आ गया होगा। अगर नहीं आएगा तो मैं सारे क्वेश्चन भी अलग से वीडियोज़ में करा दूंगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं आइलैंड। आइलैंड क्या होता है? If you have carefully observed the two maps earlier in this chapter, you may have noticed that the continent do not include all land masses.
आप अगर ध्यान से देख रहे होंगे तो कॉन्टिनेंट क्या है, सारे के सारे लैंड मास को नहीं शो कर रहे हैं, ठीक है। आपको कहीं कहीं जगह पर छुटपुट छुटपुट जगहें दिख रही होंगी। Some smaller pieces of land are left out. कुछ क्या छूट गए हैं, smaller pieces of land surrounded by water on all side. तो जैसे यहाँ पर वो है और चारों तरफ उसके क्या है, पानी है। They are called island, और इन्हीं को क्या कहा जाता है, आइलैंड कहा जाता है। Continent are also surrounded by water but because they are so large they are not considered island. देखिए घिरा तो सब पानी से ही है, लेकिन जो कॉन्टिनेंट है वो बहुत क्या होते हैं, बड़े होते हैं, इसलिए उनको क्या कहा जाता है, उनको आइलैंड नहीं कहा जाता, उनको कॉन्टिनेंट कहा जाता है। जबकि जो छोटे-छोटे लैंड मास हैं, अगर वो जल से घिरे हों चारों तरफ से, तो उनको हम आइलैंड का नाम दे देते हैं। देखिए नाम देने का सिस्टम सीधा-सीधा ऐसा है कि उसकी वजह से हम इजीली पढ़ाई कर पाते हैं उनके बारे में। There are lakhs of island on the planet. तो हमारे प्लानेट पे लाखों क्या है, आइलैंड है। अब अगर हम इसको कॉन्टिनेंट से मर्ज कर देते तब तो लाखों कॉन्टिनेंट हो जाते हैं, है ना। और वेरी डिफरेंट साइज, अलग-अलग साइज के। Don't miss out. Greenland is the largest island in the world. देखिए पेपर में सीधा ऐसे क्वेश्चन आते हैं, वन लाइनर। लार्जेस्ट आइलैंड कौन सा है दुनिया में, Greenland. You would have to add the areas of the ten largest state of India to reach its size. आपको भारत के दस बड़े जो राज्य हैं उनका एरिया जोड़ना पड़ेगा इस साइज तक पहुंचने के लिए। India has more than one thousand three hundred small island. Bharat के भी अपने कितने आइलैंड हैं, एक हज़ार तीन सौ। Those include two major group, जो कि दो ग्रुप में बटे हुए हैं। एक क्या है, अंडमान एंड निकोबार, इसके अंदर हैं बहुत सारे, ठीक है, जो कि कहाँ पर है, बे ऑफ बंगाल में। जैसे अगर आप इंडिया का मैप देखते हैं तो मैं केवल साउथ वाला अभी मैप दिखा रहा हूँ आपको, ये जब ये तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो यहाँ वाला इलाका है बे ऑफ बंगाल वाला, यहाँ पे आप देखेंगे अंडमान और निकोबार, तो यहाँ पे आइलैंड हैं बहुत सारे आपको दिखेंगे। और यहाँ पर आपको दिखेगा लक्षद्वीप अरेबियन सी में। तो ये सब जोड़कर कितने हैं, तेरह सौ के करीब हैं, ठीक है। आगे देखिए, Since 1981 the Indian Antarctica programme has been exploring Antarctica. 1981 में इंडियन अंटार्कटिका प्रोग्राम, ठीक है, exploring Antarctica, a continent with a very cold climate and harsh environment. तो आपने देखा है अंटार्कटिका कैसा है, बहुत ज़्यादा वहाँ ठंड होती है और हमेशा वहाँ पर क्या जमी रहती है, आइस जमा रहती है, ठीक है, जहाँ की कंडीशन वैसे बहुत डिफिकल्ट है ह्यूमन के रहने के लिए, ठीक है, इसीलिए वो क्या है, वहाँ पर ज़्यादातर क्या बनाया हुआ है, केवल वहाँ पर रिसर्च सेंटर बनाए हुए हैं और वहाँ कुछ नहीं है। In 1983 India establish its first scientific base station there. तो इंडिया ने वहाँ पर अपना सबसे पहला साइंटिफिक बेस स्टेशन बनाया जिसका नाम क्या था, दक्षिण गंगोत्री।
Two more bases were establish later, और बाद में दो और रिसर्च सेंटर वहाँ पर बनाए गए। About 40 teams of Indian scientist have conducted research in this far away region. यहाँ पर 40 टीम जो इंडियन साइंटिस्ट की थी उन्होंने यहाँ पर रिसर्च की, specially on the evolution of climate and environment. किसके ऊपर? जो कि आप देख रहे हैं ना कि क्लाइमेट कैसे बदल रहा है, एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है, इसके ऊपर। The settlement where the scientist live has a library and even a post office. तो वहाँ पर आपको क्या मिलेगा? वहाँ पर आपको लाइब्रेरी भी मिल जाएगी और पोस्ट ऑफिस भी मिल जाएगा। इसके बाद बात करें ocean and life. Ocean and continent are vital part of the environment and affect most aspect of our life. जो ओशियन है और कॉन्टिनेंट है वो बहुत ही क्या है, इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे एनवायरनमेंट के, और ये अफेक्ट करते हैं हमारी लाइफ को। Even if we do not notice it, जबकि हम इस पर ध्यान नहीं देते तब भी। We have mention that ocean send rain to the continent. जो ओशियन होते हैं वो रेन लाते हैं कहाँ पर? कॉन्टिनेंट में, ठीक है, क्योंकि आपने देखा ना बादल बनते हैं और फिर बादल क्या करते हैं, बरसात करते हैं। This is the part of earth water cycle, और इसी की वजह से ही अर्थ पर क्या है, वाटर साइकिल चलती है कि जो ओशियन है, ओशियन से पानी जाएगा, ठीक है, और जो बादल बनेंगे और बादल बरसेंगे हर जगह, तो वाटर साइकिल हमेशा चलती रहती है, जो आपने फोर्थ फिफ्थ क्लास में भी पढ़ी होगी। This is part of earth water cycle which you will further study in science. Without ocean for instance there would be no rainfall. अगर ओशियन ही ना हो तो रेनफॉल हो ही नहीं सकता। The earth would be a desert, और अर्थ क्या बन जाएगी, एक डेजर्ट, एक रेगिस्तान। Moreover more than half of the world's oxygen is produced by the ocean's flora. तो जो ओशन के प्लांट होते हैं उसकी वजह से ही दुनिया की जो आधे से ज़्यादा ऑक्सीजन है वो बनती है, ठीक है। तो आप समझ लीजिए कितनी इंपॉर्टेंट हो गई। Which is why they are called the planet's lung, और इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, प्लैनेट लंग्स। एक सेकेंड, इसे कहा जाता है planet lung. The ocean therefore play a crucial role in regulating the climate and sustaining life on earth. इसीलिए जो ओशियन है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसमें, क्लाइमेट को रेगुलेट करने में, और अर्थ जो है इस पर जीवन बना रहे इसमें। तो अर्थ पर अगर जीवन है तो इसमें ओशन का बहुत बड़ा हाथ है, और जो क्लाइमेट है उसको रेगुलेट करने में भी। आगे है ocean have deeply impacted humanity in many other ways. जो ओशियन है वो ह्यूमैनिटी को बहुत अलग-अलग वे में इम्पैक्ट करते हैं। From early times people have use ocean and sea to migrate to other region. पहले आपने देखा होगा कि लोग एक जगह से दूसरे स्थान पर जाते थे, कैसे? ओशियन और सी वाले रास्ते ही जाते थे, ठीक है। ट्रेड भी करते थे, सारा जो भी सामान होता था, चाहे मिलिट्री कैंपेन हो And as a source of food through fishing, और फिशिंग के थ्रू खाना भी। Ocean have also nourish the culture of coastal people all over the world. और इन्होंने क्या किया है, ओशन ने जो कल्चर है कोस्टल पीपल का उसको भी क्या किया है, एक तरीके से पोसा है, पाला पोसा एक तरीके से आप कह सकते हैं।
Almost all of them have tales and legends about the sea, sea gods and sea goddess, sea monster and treasure from the sea. तो आपने जो समुद्र में क्या है, समुद्र के देवताओं के बारे में, समुद्र की देवियों के बारे में, वहाँ से जुड़ी कहानियों के बारे में, यहाँ तक कि सी मॉन्स्टर्स के बारे में भी सुना होगा, ठीक है, या खजानों के बारे में। The oceans danger.
Dangers but also their blessing, ठीक है। तो आप साथ में ये भी समझ सकते हैं कि ओशन से क्या-क्या खतरे भी हैं, बट साथ ही साथ में वो हमारे लिए क्या है, एक ब्लेसिंग भी है। इन चीज़ों के बारे में आपने पढ़ा होगा। द यूनाइटेड नेशन, यूएन जिसे हम कहते हैं, has designated June 8 as world ocean day. तो जून 8 को हम वर्ल्ड ओशन डे मनाते हैं to remind us all of the major role the ocean play in everyday life. किस लिए? ये बताने के लिए कि जो ओशन है वो कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारे जीवन में। It serves as the lungs of our planet. ये हमारे प्लैनेट के क्या हैं, लंग्स हैं। A major source of food, ठीक है, इनसे फूड भी मिलता है, मेडिसिन्स भी मिलती हैं, और ये हमारे बायोस्फीयर का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्या है, हिस्सा है। Scientific study have shown how the ocean are polluted by human activity. साइंटिस्टों ने बताया है कि कैसे ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से हमारे ओशन क्या हो रहे हैं, बहुत ही गंदे होते जा रहे हैं, प्रदूषित होते जा रहे हैं। We throw several million tons of plastic, हम प्लास्टिक फेंक रहे हैं हर साल million ton. Choking marine life, जिसकी वजह से मरीन लाइफ क्या हो रही है, समाप्त होती जा रही है। कई जानवर जो होंगे वो वहाँ पर मर जाते हैं। There are several other forms of pollution, और अलग टाइप के पॉल्यूशन भी। As a result the marine environment is under threat, और इसकी वजह से जो मरीन एनवायरनमेंट है उसको बहुत ही ज़्यादा क्या है, नुकसान पहुंचा है। ओवर फिशिंग, मतलब हद से ज़्यादा फिशिंग करने की वजह से is another cause for the decline of marine life, और इसकी वजह से मरीन लाइफ या जो मरीन स्पीशीज़ हैं वो और ज़्यादा क्या हो रही हैं, कम होती जा रही हैं। It is our collective responsibility to protect ocean for the future of the planet and for humanity. तो ये हम सबकी साझा जिम्मेदारी है कि हमें क्या करना चाहिए, ओशन को प्रोटेक्ट करना चाहिए हमारे प्लेनेट के फ्यूचर के लिए भी, और आने वाली ये जो ह्यूमैनिटी है, ठीक है, हम भी हैं और हमारे बाद आने वाली पीढ़ियाँ, उनके लिए भी हमें इसको प्रोटेक्ट करना होगा।
बिफोर वी मूव ऑन, तो आप पढ़ लेते हैं हमने क्या क्या पढ़ा चैप्टर में। The earth surface has vast water bodies called ocean. Earth के सरफेस पर आपको बड़ी बड़ी वाटर बॉडीज दिखती हैं जिनको हम क्या कहते हैं, ओशन, समुद्र। एंड लार्ज लैंड मास, और जो लार्ज लैंड मासेज हैं उनको हम क्या कहते हैं, कॉन्टिनेंट, समुद्र और महाद्वीप। ओशियंस आर इंटरकनेक्टेड, जो ओशन है वो आपस में एक दूसरे से क्या हुए हैं, जुड़े हुए हैं, ठीक है, बाउंड्री केवल हमने खींची हैं। Continents may be counted in various way, continent को हम अलग-अलग तरीके से गिन सकते हैं। मोस्ट कॉमन है कि सात हैं कॉन्टिनेंट, बट हम चार से सात के बीच गिन सकते हैं। ऊपर आपको तरीका बताया है। The northern hemisphere has more land than the southern hemisphere. देखिए ऊपर एक क्वेश्चन आया था ना कि कहाँ ज़्यादा क्या है, लैंड है, तो नॉर्दर्न जो हेमिस्फेयर है उसमें ज़्यादा ज़मीन है मुकाबले सदर्न हेमिस्फेयर के। और लास्ट में है ocean supports all kind of marine life and play a critical role in the world climate. Ocean क्या करता है, सपोर्ट करता है all kind of marine life, सारे टाइप की मरीन लाइफ को, जहाँ पर आपको फ्लोरा फौना दोनों मिलता है, और वर्ल्ड क्लाइमेट के लिए भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। They are now seriously affected by human activity, और हमारी ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से ये सीरियसली क्या हो रहा है, अफेक्ट हो रहा है, ठीक है, इस पर गलत प्रभाव पड़ रहा है। And need our collective protection, और ज़रूरत है कि हम इसको क्या करें, प्रोटेक्ट करें सब मिलजुल कर, ठीक है। तो ये था चैप्टर टू जिसका नाम है ocean and continents. I hope आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी, बट अगर कुछ रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। सारे चैप्टरों के जो नोट्स हैं और क्वेश्चन आंसर हैं वो मैं आपको अलग से वीडियो में प्रोवाइड करवाने का प्रयास करूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।